Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, वीडियो में हम बात करेंगे akshay kumar की मूवी omg 2 की डे टू की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन प्रेडिक्शन की कि आज फिल्म कितना बिजनेस कर सकती है। भाई फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ बहुत स्ट्रांग है, पॉजिटिव है और लोग आज जा रहे हैं, तो इससे साबित होता है कि अच्छी फिल्म को कोई नहीं रोक सकता, कितनी भी नेगेटिविटी फैला लो। एक बार अगर वर्ड ऑफ माउथ लोगों के दिल पर छा गया तो समझो फिल्म ब्लॉकबस्टर बन जाती है। और आज इसका जो धंधा होने वाला है बहुत बढ़िया होने वाला है। उससे पहले एक चीज बताना चाहूंगा, साल 2023 कमबैक का साल है। पठान से कमबैक किया शाहरुख खान ने, गदर से कमबैक किया भाई सनी देओल ने, omg 2 से कमबैक किया akshay kumar ने, और अब टाइगर 3 से कमबैक करेंगे अपने सलमान भाई। मतलब 2023 ऑलमोस्ट bollywood के लिए बहुत बढ़िया जा रहा है और सारे बड़े-बड़े स्टार अपनी फॉर्म में आ चुके हैं। जो सबसे अच्छी बात है सिनेमा लवर्स के लिए, अगर स्टार्स अच्छी फिल्म करेंगे तो हमारा ही फायदा है, हमें अच्छा कंटेंट देखने को मिलता है। आओ मुद्दे पे omg 2 की ऑक्यूपेंसी चेक करते हैं। Mumbai 54%, Delhi NCR 49%, Pune 58.50, Bangalore 49% and look at Chennai 59% and above. मतलब समझ सकते हो एक फिल्म की ऑक्यूपेंसी 50% से ऊपर तो समझो फिल्म ब्लॉकबस्टर है, कैपिटल लेटर में कोई फिल्म को आगे बढ़ने से नहीं रोक सकता। डे वन पर बिजनेस आया 10 करोड़ 26 लाख रुपए। मेरी प्रेडिक्शन भी यही थी कि 10 से 11 करोड़ रुपए लेकर आएगी। अब डे टू की जो प्रेडिक्शन आ रही है वो और सॉलिड है, 50% का जंप है फिल्म के पास और कल ये और अच्छा बिजनेस करेगी। आज के दिन ये फिल्म 15 से 16 करोड़ रुपए करती हुई नजर आ रही है, जो कि बहुत शानदार है। akshay kumar is back और बैक किया है उन्होंने एक अच्छी फिल्म से, शानदार कंटेंट से। इससे उनके फैंस का भी हौसला बढ़ा है और न्यूट्रल ऑडियंस भी फाइनली akshay kumar का साथ देने लगी है, जो कि सबसे अच्छी बात है। अब भाई यही उम्मीद करते हैं आगे भी अच्छी अच्छी फिल्में करें ताकि चलते रहे। आपने omg 2 देखी या नहीं देखी? नहीं देखी तो जाओ भाई, मिस करने वाली फिल्म तो कतई नहीं है। बाकी वीडियो में इतना ही। कुछ अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.